So hello guys M J YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज हम देखने वाले हैं कि fan की जो आवाज़ आती है उसको कैसे बंद करते। तो सबसे पहले ये fan का जो स्क्रू है, ये सब सारे स्क्रू निकाल के हमको fan को नीचे उतार देना है। तो मैंने अभी मेरा ये fan निकाल दिया है। इसके लिए हमें लगेगा ऑयल लगेगा, जो कि कोई भी सिलाई मशीन में डालते या फिर fan में वगैरह जो ऑयल डालते वो वाला ऑयल लगेगा इसके लिए। तो इसके बाद में मैंने इसके जो ब्लेड्स है वो निकाल दिए। अभी सिर्फ इसके ऊपर के स्क्रू निकाल के हमको ये fan को खोल देना है। तो इसके लिए अभी मैं इसके सारे स्क्रू निकाल रहा हूँ और अभी मेरे सारे स्क्रू निकाल के हो गए। तो इसको निकाल के आप देख सकते हो इसके अंदर ऐसी एक बॉल बैरिंग होगी। तो ये जो बॉल बैरिंग है उसके अंदर हमें ऑयलिंग करना है। ये जो जाम हो जाती है, ये एक दो साल यूज़ करने के बाद ये थोड़ी हार्ड हो जाती है। इसके लिए हमें जो fan का जो कर कर आवाज़ आता है इसके वजह से ही आता है। तो इसके लिए हमें इसके ऊपर ऐसे ही ऑयल डालना है। पूरी तरह से अच्छे से आप इसकी सारी जगह पे ऑयल डाल दो। ऑयल डालने के बाद इसको थोड़ा ऐसे घुमाओ। अगर आपका fan दोनों साइड से अगर आपको बॉल बेरिंग दिख रही है तो आप दोनों साइड से उसमें ऑयल डाल दो। मेरे fan में मैंने इसको निकाला नहीं, मैंने ऊपर से ही इसको ऐसे ऑयल डाल दिया और इसके ऊपर ये कवर लगा दिया। Fan में दो बॉल बेरिंग होती है, एक ऊपर से होती है और एक इसके अंदर नीचे से होती है। तो अभी मैं इसको खोल नहीं रहा हूँ, बस मैं इसको साइड से यहाँ से ऑयल डाल रहा हूँ जो वहाँ तक पहुँच जाएगा। अगर आप ऐसा ऑयल डालते तो जो आपकी fan की जो आवाज़ आती है वो दो मिनट में बंद हो जाएगी। आप सिर्फ ये करके देखो। आपको इसके अंदर भी ऑयल डालना है। जितने भी आपको fan के अंदर जो बॉल बेरिंग दिख रही है उसके अंदर सिर्फ आपको ये ऑयल अप्लाई कर देना है। अगर हो सके आपके पास ग्रीस हो तो ग्रीस भी आप लगा सकते हो, ग्रीस से भी और ये अच्छा हो जाएगा काम। ग्रीस के बाद, ग्रीस को लगाने के बाद आपको बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी और आपका fan बहुत सालों या फिर महीने तक अच्छे से चलेगा। तो अभी आप देख सकते हो ये जो मेरा fan है इसमें सिर्फ हवा का आवाज़ आ रहा है, बाकी जो पहले का आवाज़ था वो अभी कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है।